नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग अगर घर का वास्तु भी गड़ जाए तो जीबन में परिशाणिया ज़्यादा आती है और आप लाख प्रियास कर लें पर खुसियां आपके द्वार से ही लोट जाती है क्या करेंगे हमारे यहां हमारे घर का वास्तु का सबका महत्व है हम जहां भी रहते हैं चाहे हम किराय के घर पे हो या फिर अपने ही घर में हो लेकिन घर के मुख्य दर्वाजे को सजाना हम नहीं भूलते तो मुख्य दर्वाजे को हमेशा ही सजा के साथ रखना आप सबसे जो खुबसूरत दर्वाजा होता है आपके घर का वो आपके घर का मेंडोर होता है तो मुख्य दर्वाजे के पास कुछ चीजें आपके जीवन में सुपता बढ़ाती है और कुछ चीजें रखने से या फिर असोक के पत्तों का बंदनवार जरूर लगाईए हमेशा ही सजाकर रखे तोरण जिसे कहते हैं उसी को बंदनवार कहते हैं तो इस तरह से आप लगाके रखेंगे तो घर में नकात्मक उड़जा प्रवेसी नहीं करेगी घर के मुखे दरवाजे को हमेशा ही साफ सु जोस्तिक का निसान बनाईए घर के दरवाजे के देखे मा लक्षमी उस घर में ही रहती है जहां कोई कमी नहीं है यानि आपका सभाब आपके घर के सकात्मक उरजा को बढ़ाता है आप भले ही बहुत सारे नियम का पालन करते हैं लेकिन हर समय घर में कलह कलेस होगा तो लक सबसे पहली बात तो घर के मुख्य दरवाजे पर पानी से भरा हुआ एक बरतन जरूर रखे संबबो तो गुलाब की पंखुरी डालकर रखे और ये बरतन आप रखेंगे अपने घर से पाहर निकलने के समय घर के ठीक अंदर मुख्य दरवाजे के दाहिने साइट ये आप सकात्मक उड़ जाएं आएंगी आप सभी सुरक्षित बने रहेंगे भूल कर भी मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से गनेज जी की तस्वीर मत लगाईए क्योंकि गनेज जी की तस्वीर में दरेता का निवास होता है अगर आप बाहर से गनेज जी की तस्वीर तो आप अंदर से भी एक गनेश जी की तस्वीर ठीक वहीं पर लगा दें कि दोनों का पीठ एक जगा चिपक जाए तो ऐसा करने से निगेटिव जो दोस है जो इसके गलती आपने किये हैं उनसे मुक्ती मिलेगी घर के दरवाजे पर अगर चावल और हल्दी के घोल से आप सुब चिन बनाते हैं स्वस्तिक का निसान ओम का निसान मुक्खे दरवाजे के ठीक ऊपर चौकट में बीचो बीच आप बनाते हैं बाहर की तरप से तो जो भी बैक्ति आपके घर में आएगा एक तो उसकी निगेटिव इनर्जी बाहर ही रह जाएगी और अगर उसके आँखों में कोई गलत चीजे हैं तो वो भी इस दोस को समाप्त कर देता है ये चावल हल्दी हमेशा ही वास्तु को ठीक करके ही रखना चाहिए और उसके लिए तमाम प्रयत्न भी किये जाते हैं आज हम आपको क्या नहीं रखना चाहिए अब हम ये जानते हैं अभी तक हमने सिर्फ ये आपको सिंपल सब्दों में बताया क्या अच्छा होता है एक और बात सनी बार और रवी बार के दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जाडू लगाने के पहले पानी डाल दिया करें यानि आप एक मग एक बाल्टी कोई भी हो पहले पानी डालें और फिर जाडू लगाईए ऐसा करने से घर का जो अगर किसी ने कुछ किया होग आपके घर में तो वापस से उसी के पास चला जाएगा आपके घर के मुख्य दर्वाजे पर पाईदान जरूर होना चाहिए जिसमें पैर पोस्ते हैं डैरेक्ट कभी भी कहीं से घर में प्रवेस ना करें नहीं तो आपके पैरों में जो निगेटिव एनरजी है वो भी आपक कर नजर सबसे पहले जूते चपल पर पढ़ रहा है यह अच्छी बात नहीं जूता चपल रखिए लेकिन कहीं साइड की तरफ एकदम से सामने में मत रखिए ये भी वास्तुदोस को बढ़ाता है जूता चपल हमेशा करीने से रखें जोड़े की संख्या में यानि को एक यहां है एक उधर से है एक उल्टा है एक सीधा है एक पर एक चड़ा हुआ है ये भी वास्तुदोस बढ़ाता है घर के में दरवाजे पर काटे वाले पौधे या दूद वाले पौधे मत लगाईएगा जिस भी पौधे को तोड़ने से उसके पत्ते से उसके तने से या आपके घर के आसपास कोई बी ऐसा पेड़ जो सुग गया है एकड़म ठूटा सा दिखता है उसमें पत्ते नहीं हैं पुस्प नहीं हैं बंज़र सा दिख रहा है वैसे भी घर ऐसे जगह में कभी नहीं बनाना चाहिए जो इलाका ही बंजर हो जब भी रहें समाज में रहें समाज में रहें तो सुख दुख में हर कोई साथ देगा आपका कहीं अकेला लोगों से कट कर रहना ये अच्छी बात नहीं होती सब के बीच में रहें ताकि आप भी खुश रहे और आपके साथ लोगवाल जो हैं वो भी खुश रहें ऐसे पौदे अगर हैं आपके घर के आसपास बड़े पेर हैं जिसकी चाया आपके घर पर पड़ती है तो ऐसे पेड़ों के आप डाल कटबा दें कि चाया आपके घर पर ना पड़े क्योंकि ये सबसे बड़ा दोस होता है आपका बरकत ही नहीं होने देगा घर के आसपास आपके घर के पास कोई फलदार ब्रिच्छ जैसे आम का पेड़ है उसे हटा दें क्योंकि आपके घर में जो बच्चे वो तरक्की ही नहीं कर पाएंगे अगर आपके घर में आम के पेड़ हैं तो कभी कभी क्य के तु सनी का वास हो जाएगा फिर तो परिसानिया बढ़ जाएगी तो पीपल का पौधा वैसे भी घर में अच्छा नहीं होता आप हटाईए कहीं भी हटाकर सारवजनिकस्थान पे लगा दीजिए क्या लगाएं घर के मुखे दरवाजे पर जो अच्छा हो बेल का पौधा घर के सामने बाहर की तरफ लेकिन एकदम से में गेट के सामने मत लगाईएगा साइट से अप लगा दे बेल का पौधा लगाने से नियमित रूप से दर्सन करने से एक बेल पत्र रोज लक्ष्मी मा को अरपित करने से धन की कमी लाइफ टाइम नहीं होती यह उपाय आप कीजिए बेल का पौधा जरूर लगाईए और अगर आपके घर में लोग बीमार रहते हैं बार बार परिसानी है दबाईयों पर खर्चे जादा हैं तब अपने घर के में डोर के पास एक अनार का पौ करेगा और स्वास्त भी अच्छा अब इससे अच्छा और क्या हो सकता है तो छोटा सा उपाय तो है पर है बड़े कामकार रोज साम में अपने घर के तुलसी के नीचे एक घी का दिया जरूर चलाएं ओम रभीवार के दिन लेकिन नहीं जलाईएगा ओम नमो भगवते वा और ये दीपक जो जलाईएगा तुलसी के नीचे आप जलाएं और तुलसी को साम होने के बाद नहीं चुना चाहिए वैसे तो तुलसी एकादसी, दुआदसी, मवस्या और गरहन के दिनों में नहीं तोड़ना चाहिए नाहीं नाखुन से तोड़ना चाहिए ध्यान और कुछ नियुमों का पालन करके मालक्षमी को आप बना सकते हैं तो आप हमेशा ही याद रखिए कि घर साब सुत्रा हो बिसेस कर मुख्य दर्वाजा सबसे ज्यादा खुबसूरत हो जहां से सकात्मक उर्जा आपके घर आएगी और मुख्य दर्वाजे के पास कुड़े द अनरजी को ही गुजरने देता है और घर में प्रवेश करने के लिए वास्तु सास्त के अनुसार बुरी चीजों को दूर रखने के लिए आप प्रवेश द्वार पर काले घोड़े की नाल भी लटका सकते हैं मुख्य द्वार को दिब विप्रतिक जैसे ओम स्वस्तिक के न झाल इवार